सवाल नंबर एक, क्या भारत के प्रधानमंत्री को passport की जरूरत होती है? सवाल नंबर दो, भारत में petrol diesel बार बार महंगा क्यों हो जाता है? सवाल नंबर तीन, क्या Google को हैक किया जा सकता है? सवाल नंबर चार, राष्ट्रपति की गाड़ी से accident होने पर सजा क्यों नहीं होती है? सवाल नंबर पाँच, क्या किसी जानवर को भी heart attack आ सकता है? सवाल नंबर छः, नागा साधु कपड़े क्यों नहीं पहनते? सवाल नंबर सात, laptop-computer पर बिना keyboard के टाइपिंग कैसे करते हैं? सवाल नंबर आठ, हवन क्या है और हवन कराने के क्या फ़ायदे होते हैं? सवाल नंबर एक, क्या भारत के प्रधानमंत्री को passport की ज़रूरत होती है? दरअसल भारत में एक आम आदमी की बात करें तो उसे विदेश जाने के लिए कई तरह के नियमों का पालन करना पड़ता है। इसके लिए उन्हें काफ़ी समय भी लग जाता है। लोगों को passport के साथ साथ वीज़े की भी ज़रूरत पड़ती है। लेकिन क्या भारत के प्रधानमंत्री भी ऐसा करते हैं? एक प्रधानमंत्री को विदेश जाने में किस प्रक्रिया का पालन करना पड़ता है? तो आइए इसके बारे में विस्तार से जान लेते हैं। दरअसल हम आपको बता दें कि जिस तरह एक आम आदमी के पास विदेश जाने के लिए एक passport होना ज़रूरी है, उसी तरह हमारे देश के प्रधानमंत्री के पास भी विदेश जाने के लिए passport होना ज़रूरी है। लेकिन एक आम नागरिक के passport में और प्रधानमंत्री के passport में सिर्फ यही अंतर होता है कि प्रधानमंत्री को विदेश जाने के लिए किसी वीज़े की ज़रूरत नहीं पड़ती, वहीं एक आम आदमी को विदेश जाने के लिए वीज़े की ज़रूरत भी पड़ती है। दरअसल प्रधानमंत्री के पास टाइप डी passport होता है। इस डी का मतलब होता है डिप्लोमेटिक। डिप्लोमेटिक passport जो कि एक मैरून रंग के कवर का होता है। इस तरह का passport भारतीय राजनीतिज्ञों, शीर्ष रैंक सरकारी अधिकारियों को जारी किया जाता है जो प्रधानमंत्री के साथ विदेश दौरे पर जाता है। इन सभी लोगों के पास टाइप डी passport होता है। इस passport के साथ वीज़े की ज़रूरत नहीं होती है। सवाल नंबर दो, भारत में petrol diesel बार बार महंगा क्यों हो जाता है? दरअसल एक फार्मूला है जिसके आधार पर petrol पंप पर बिकने वाले ईंधन के दाम तय होता है। इसमें कच्चे तेल के दाम, परिवहन, रिफाइनरी का खर्च, केंद्र व राज्य सरकारों के कर, पंपों का कमीशन जैसे तमाम चीज़ें शामिल होती हैं। यह सच है कि भारत अपनी ज़रूरतों का अधिकांश ईंधन आयात करता है। कच्चे तेल की कीमत अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पेट्रोलियम निर्यातक देशों के संगठन ओपेक्स द्वारा तय की जाती है। भारत को भी ओपेक्स द्वारा तय दर पर कच्चा तेल खरीदना पड़ता है, लेकिन जब कच्चे तेल की कीमत गिरती है तब भी भारत में उपभोक्ता petrol और diesel के लिए ऊंची कीमत चुकाते हैं। दरअसल बैंक के अनुसार मूल्य वृद्धि की मुख्य वजह केंद्र और राज्य द्वारा पेट्रोलियम पदार्थों पर लगाया जाने वाला टैक्स है। पेट्रोलियम पदार्थों पर प्रत्येक राज्य अपनी दरों के अनुसार कर वसूलता है। केंद्रीय उत्पाद शुल्क के अलावा राज्यों के कर व स्थानीय कर शहरों द्वारा वसूले जाते हैं। सवाल नंबर तीन, राष्ट्रपति की गाड़ी से accident होने पर सजा क्यों नहीं होती है? दरअसल आर्टिकल 361 के तहत राज्य प्रमुख गवर्नर और राष्ट्रपति को छूट मिली हुई है। इस वजह से पद पर बैठा व्यक्ति accident का जिम्मेदार नहीं होगा। कानून के तहत उन पर केस हो सकता है, लेकिन वह भी राज्य सरकार पर दर्ज होगा, पदस्थ व्यक्ति पर नहीं। पीड़ित को मुआवजा दिया जाएगा, लेकिन क्रिमिनल केस दर्ज नहीं होगा। सवाल नंबर चार, क्या किसी जानवर को heart attack आ सकता है? जी हाँ, किसी भी जानवर को heart attack आ सकता है। दिल की बीमारी इंसानों और चिंपैंजी में एक समान होती है। सवाल नंबर पाँच, क्या Google को हैक किया जा सकता है? दरअसल ऐसी कोई भी वेबसाइट नहीं है जिसे कि हैक नहीं किया जा सकता हो।
अतः Google को भी हैक किया जा सकता है, आप हैकर से नहीं बच सकते। दरअसल Google भी इस बात से इनकार नहीं करता कि उसे भी हैक किया जा सकता है, परंतु Google अपने आप में इस पूरे संसार का डाटा रखता है, इसलिए Google हर किसी के डाटा को अपने पास सेफ रखने की पूरी कोशिश करता है। और यही बात है हैक करने की, तो जितना इस समय Google पर डाटा स्टोर है, कोई भी हैकर इतना डाटा हैक नहीं कर सकता। हालांकि उसका कुछ डाटा हैक किया जा सकता है, लेकिन पूरे Google को हैक करना असंभव सा लगता है। सवाल नंबर छः, नागा साधु कपड़े क्यों नहीं पहनते हैं? दरअसल नागा शब्द का अर्थ है नंगा होता है। नागा साधु हमेशा नंग अवस्था में रहता है। यह भगवान की शक्ति में इतने खो जाता है कि इन्हें अपने शरीर को ढकने के लिए कपड़ों की कोई आवश्यकता ही नहीं होती और अपने शरीर पर राख लगाकर रखता है। नागा साधुओं का मानना है कि कपड़े तन ढकने का कार्य करता है, जिन्हें अपने शरीर की सुरक्षा करनी होती है वो लोग ही कपड़े पहनते हैं और हमारे लिए सुरक्षा का कोई महत्व नहीं है। इसके अलावा नागा साधुओं का कोई घर परिवार नहीं होता, यह तो अपने समुदाय को ही अपना परिवार मानते हैं और उसके साथ ही भगवान की भक्ति में अपने जीवन को गुजार देते हैं। इन्हें घर परिवार से कोई मतलब नहीं होता है। सवाल नंबर सात, laptop-computer पर बिना कीबोर्ड के टाइपिंग कैसे कर सकते हैं? दरअसल मान लीजिए कि अगर डेडलाइन में काम पूरा करने का प्रेशर है और ऐसे में कंप्यूटर या लैपटॉप का कीबोर्ड ख़राब हो जाए तो आप क्या करेंगे? यह काफ़ी बुरी स्थिति हो सकती है। हो सकता है कि नया कीबोर्ड आने या मौजूद कीबोर्ड को ठीक कराने में लंबा समय लग जाए। कीबोर्ड ख़राब होने पर आपको ऑन स्क्रीन कीबोर्ड के जरिए टाइपिंग करनी होगी। कंप्यूटर या लैपटॉप में कीबोर्ड ख़राब होने के बाद ऑन स्क्रीन कीबोर्ड खोलने के लिए आपको सबसे पहले स्टार्ट मेनू पर जाना है। स्टार्ट मेनू पर जाने के बाद आपको सेटिंग ऑप्शन नज़र आएगा और अब आपको उस पर क्लिक करना है। उसके बाद स्क्रीन पर एक साथ कई ऑप्शन नज़र आएंगे। यहाँ पर आपको अब एज ऑफ एक्सेस पर क्लिक करना है। उसके बाद ऑन स्क्रीन कीबोर्ड ऑप्शन नज़र आएगा, फिर आपको उस पर क्लिक करना। उस पर क्लिक करने के बाद स्क्रीन पर वर्चुअल कीबोर्ड नज़र आएगा। अब आप कीबोर्ड ख़राब होने पर भी माउस के ज़रिए उस कीबोर्ड पर क्लिक करके टाइपिंग कर सकते हैं। ऑन स्क्रीन कीबोर्ड के अलावा बोलकर टाइप करने का भी ऑप्शन होता है। इस स्थिति में आपको Google क्रोम ब्राउज़र में voice note second speech to text extension download करना होगा। सफलतापूर्वक इसके डाउनलोड होने के बाद आप इसके जरिए बोलकर भी टाइप कर सकते हैं। सवाल नंबर आठ, हवन क्या है और हवन कराने के क्या फ़ायदे होता है? दरअसल हिंदू धर्म में हवन कराने का विशेष महत्व मान्यता है कि हवन के बिना पूजा पाठ समेत कोई भी धार्मिक कार्य पूरा ही नहीं होता है। यदि कोई भी व्यक्ति ग्रह दोष से पीड़ित है तो उसे ग्रह शांत के लिए हवन कराना चाहिए। हवन से वास्तु दोष भी दूर हो जाता है। भवन निर्माण के लिए भूमि पूजन से लेकर गृह प्रवेश तक के कार्यक्रमों में हवन किया जाता है। इसके अलावा हवन का धार्मिक महत्व होने के साथ ही वैज्ञानिक महत्व भी है। हवन से निकलने वाला धुआं वायुमंडल को शुद्ध करता है। हवन में डालने जाने वाली सभी सामग्री सेहत के लिए बहुत ही लाभदायक होती है। दरअसल हवन में गाय के गोबर से बने गौठा कंठा का भी उपयोग किया जाता है। इससे करीब चौरानवे प्रतिशत हानिकारक जीवाणु नष्ट हो जाते हैं। इसके साथ ही हवन करने से कई प्रकार की बीमारियों से मुक्ति मिलती है। हवन के साथ कोई मंत्र का जाप करने से सकारात्मक ध्वनि तरंगित होती है, शरीर में ऊर्जा का संचार होता है। अगर कोई भी मंत्र सुविधा अनुसार बोला जा सकता है।
तो दोस्तों, आज हमने आपके द्वारा पूछे जाने वाले प्रश्नों का उत्तर देने की पूरी कोशिश की है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो उसको लाइक करें, कमेंट्स करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। नमस्कार दोस्तों।